हेलो दोस्तों विल्कम बैक टो मैं चनल यदि आप है बिहार बोट क्लास टेंथ के स्टुडेंट और आप लोग का एक्जामनेशन राष्ट वासा यानि नौन हिंदी का तो मैं आप लोगों के लिए और इजिनल पेपर ले करके आ चुका हूं तो चलिए स्टार्ट करेंगे ह इसके लिए हो जाएगा युद्धिस्थिर अगला हम लोग देखेंगे इसका जो यह होगा आपका आप्सन नमर्बी सूध लिखा हुआ जलजला का विप्री तार्थक सब्द यानि जलजला मिंस भुकंब होता है और इसका विप्री तार्थक मतलब होता है जलजला का अगला हम लोग देखेंगे जो करिया दो या दो से लेकीवार अगला है जैसी करनी वैसी तो वहाँ भर नीभर देंगे हम लोग मौथ कितने वेस धारन करके द्वार आई है तो बनाता है तो संकर सहलेंदर अगला हम लोग देखेंगे तो इदिगा कहानी का नायक कोन है तो हामिद अगला है इदिगा कहानी के लिखा कोन है तो प्रेमचन अगला धूप को चांदनी कोन बनाता है करमबीर अगला है कठिन काम आने पर करमबीर क्या करते हैं उकताते नहीं एगला ऐसोग किस कहानी का नायक है तो असोग का सस्तरत्याग अगला है दिन बंधु निरॉला किस परकार की रचना है तो निबंद है अगला सवाल हमें देखेंगे बाल मजधुरी की समस्चा किस पार्ट में उबाए तो किस होटल में काम करता था तो कसा राके अगला हम लोग दिखे अपर आज इत सब्न का सही अर्थ होता है जिससे हार जिसने हार ना मानी हो अगला का इसदिलिंगu क्या होगा कभीरत्री अगला बेद सब्द का विशेशन क्या हो जागा वैदिक अगला पुरुस वाजक सर्वनाम के कितने प्रिकार होते तो तीन अगला जिन सब्दों के खंड किया जाने स्वाइक कोई अर्थ नो निकले उन्हें क्या कहते तो रूड अगला प्रित्वी का पढ़ियावाची होगा सभी ठीक है आगे क्यों हम लोग बढ़ेंगे तो यहां पर कुर्शी तोड़ना मुहाबड़े का सही अर्थ है अधिक श्रम कुर्थी कुर्षी तोड़ना का हो जागा आपका मेहनत ना करने यानिका अप्सान नमर यह होगा अगला हम लोग देखेंगे मोटापा सब्द में सही परते क्या हो जागा तो यहां पर हो जागा टापा अगला हम लोग देखेंगे परिश्रम नहीं करने वाले नहीं करने वाले च्छा तो तिन नहीं होते हैं इस वाक्यों में परिश्रम न करने वाला क्या है तो यह पदवंध है अगला निमनीखित में सह समुच्च बोधा क कौन सा उधारान है तो इसका अंसर हम लोग छोड़ देते हैं आप लोग अपने हिसाब से देख लेज़ेगा अकला है पर्तेक में कोन उपसर्ग है तो इसका हो जाएगा आपका पर्ती ठीक है अगला हम लोग देखेंगे हिर्दय का विशेशन निमन में से कौन होगा तो हार अगला हम लोग देखेंगे फॉर का उचारन स्थान क्या है फॉर का हो जागा उस्ट अगला है विशेशन कितने तरह के होते हैं तो चार अगला है निराला किस काल के कभी है तो आधुनिक काल के अगला हम लोग देखेंगे पीपल किनकी रचना है तो गोपाल सिंग नेपा किन के रजणा तो आल्लामा मैनी मुहमधिक्वाल के अगला है कबीर के पढ्र किन की रजणा है तो कभीर दास की उपर विस्तिरित नवह नीघ नीखे वसुधा में तो यह हो जागा आपका ऑप्सण नमरे नदी जिल अगला त्याग का अर्थ क्या होता है तो लक्षमी भाई अगला हम लोग देखेंगे तो मुमकिन का अर्थ क्या होता है संभाव अगला है मितरता पार्ट के लेकर कौन है तो मित्रता पार्ट का लिखा का आप लोग देख लिजेगा अगला आशोक का सास्तर 23 किस परकार की लचना है तो एक कांग की अगला हम लोग देखेंगा फो पाե गशार नहीं अस्थान का थो वर्स्ट अगला है दिर्टॉड किले साधिय में कितनी मातराइं होती इसका भी अंसर आप लोग देख लिजएगा रसीला में कौन सा पड़ते हैं तहीला में अंदारी सब्द का भी लोम होगा भी इमानी अगला हम लोग देखेंगे तो जर खुदना मुहाबरे का क्या अर्थ है इसका होगा समूल नस्ट करना ठीक है अगला है हाल काल कितने प्रकार के होते हैं तो आप लोग के लिए यहाँ पर सब्जेक्टिव कोशन्स मैं रख दे रहा हूं आप लोग अपने से इसका अंसर कर लिजगा आप लोग सब मिलेंगे अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पूर बच्छी कर सकतके हैं जा ए क्ढम्राइब का लोग वेटेड Margaret